एवरीवन, क्या आप लोग भी RBI Grade B की प्रिपरेशन कर रहे हैं एंड RBI Grade B में current affairs and general awareness में 60 प्लस स्कोर करना चाहते हैं? तो क्या पढ़ना चाहिए, किस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए और क्या आपकी स्ट्रेटजी एंड प्लानिंग होनी चाहिए 60 प्लस स्कोर करने के लिए General Awareness में, तो आज हम वो बातों को डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप भी RBI Grade B की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को डेफिनेटली देखिएगा। अगर आप 60 प्लस स्कोर कर पाते हैं करंट अफेयर्स में तो डेफिनेटली आप RBI Grade B officer बनने की पहली स्टेप को मतलब फेज वन को क्रॉस कर लेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर्स, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है General Awareness हमारे RBI Grade B exam में। तो आइए सबसे पहले इस एनालिसिस को देखते हैं, फिर मैं आपको क्वेश्चन भी दिखाऊंगी कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या ट्रेंड चल रहा है और आपको किन एरियाज में फोकस करने की जरूरत है, ठीक है, और की क्या है 60 प्लस स्कोर करने के लिए, वो भी हम डिस्कस करेंगे। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके दिमाग में चल रहा होगा कि why current affairs so important, तो इसका रीजन सिंपल सा है, फेज वन का पैटर्न। अगर आप RBI Grade B का पेपर देते हो और फेज वन आपने देखा होगा तो फेज वन में फोर पोर्शन होते हैं, English, quant, reasoning and general awareness. Total paper 200 marks का होता है और उस 200 में से आप देख पा रहे होंगे कि 40% मतलब 80 नंबर के क्वेश्चन General Awareness के हैं। तो आउट ऑफ 280 क्वेश्चन ऑलमोस्ट 40% आप देख रहे हैं कि करंट अफेयर्स का वेटेज है General Awareness में। और अगर आप पास्ट ईयर के मतलब 2022, 23 के कट ऑफ को देखेंगे तो कट ऑफ 63, 65 ही गया है। मतलब अगर आप करंट अफेयर्स में 60 स्कोर कर लेते हैं तो आपको बाकी जो सेगमेंट है मतलब रीजनिंग, क्वांट, इंग्लिश, इनमें अगर आप थोड़ा कम स्कोर भी कर पाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप कट ऑफ को क्लियर कर लेंगे फेज वन के। क्योंकि अगर मैं आपको ट्रेंड शो करूं तो देखिएगा 80 क्वेश्चन आते हैं General Awareness के, जिसमें करंट अफेयर्स का वेटेज, करंट अफेयर्स के सबसे ज्यादा क्वेश्चंस होते हैं ऑलमोस्ट 80%, 80 टू 90%, और कुछ क्वेश्चन आपके स्टैटिक के होते हैं। स्टैटिक एज सच कोई स्टैटिक नहीं होता, जो चीजें करंट अफेयर्स में होती हैं वहीं से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल पूछा जा सकता है कि हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पर है, क्यों? क्योंकि स्नो लेपर्ड, अ, सर्वे हुआ है, snow leopard Hemis national park में पाए जाते हैं, तो पूछा जा सकता है। तो करंट और स्टैटिक आपस में एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं, तो स्टैटिक पे ज्यादा अलग से एम्फेसाइज नहीं करना कि अलग से कुछ पढ़ने बैठ गए हैं, नहीं, इतना कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप कंटिन्यूअसली जब करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं और जो भी न्यूज़ आप पढ़ रहे हैं, अगर पर्टिकुलर स्टेट से बात कर रहे हैं या किसी नेशनल पार्क की बात कर रहे हैं, तो आप वहीं पे स्टैटिक को भी नोट डाउन कर सकते हैं। तो स्टैटिक के आप देखेंगे 4 टू 5 क्वेश्चन या 6 टू 7 क्वेश्चन, इस तरीके से ट्रेंड चलता है, लेकिन 10 से ज्यादा क्वेश्चन स्टैटिक के नहीं देखे जाते। मैक्सिमम क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स एंड आपके फाइनेंशियल अवेयरनेस से आते हैं। तो आइए हम इसको एक एक करके देखेंगे। आप यहाँ पर देखेंगे ये 2023 का RBI Grade B prelims मतलब फेज वन का कट ऑफ है और कट ऑफ गया था 54.25 फॉर जनरल कैटेगरी और अदर कैटेगरीज में भी आप देख सकते हैं।
ये तो ओवरऑल कट ऑफ है। अगर आप सेक्शनल कट ऑफ की बात करते हैं तो General Awareness का सेक्शनल कट ऑफ गया था 12 number, reasoning 9, English 4.5 and quant is also 4.5। लेकिन हमको इस कट ऑफ से कोई मतलब नहीं, क्योंकि हमारा टारगेट 12 नंबर लाने का नहीं है। हमारा टारगेट है कि 55 टू 60 नंबर हमें स्कोर करने हैं General Awareness में। अगर आप 60 नंबर General Awareness में लाते हैं तो आप देखिए आप तो टोटल स्कोर जो आया था टोटल कट ऑफ के भी ऊपर चले जाएंगे अगर आप ऐसा कर पाते हैं। ठीक है, रीजनिंग, इंग्लिश, क्वांट की अगर बात करें तो ऑब्वियस सी बात है रीजनिंग और क्वांट तो आपको फेज टू में काम आनी ही नहीं है, और इंग्लिश और General Awareness ही आपको फेज टू में काम आएगा। अगर आप ईएसआई या फिर एफएम फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पेपर देखेंगे तो उसमें भी क्वेश्चन General Awareness से ही आएंगे। तो अगर अभी से आपने General Awareness पढ़ना शुरू कर दिया, मतलब आप फेज वन एंड फेज टू की प्रिपरेशन साथ में कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप क्वांट और मैथ्स उतना नहीं कर पा रहे हैं, रीजनिंग नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको ज्यादा उस पर लोड लेने की जरूरत नहीं है। मैं ये नहीं कह रही कि कुछ भी छोड़ना है, ऑब्वियसली बात करना है, हमको यहाँ पर भी आ, काफी स्कोर करना है, क्योंकि हमें केवल और केवल इस टोटल कट ऑफ से मतलब नहीं, हमें तो अच्छा स्कोर करने से मतलब है। लेकिन मुद्दा ये है, अगर आप General Awareness पे 50-60 नंबर लेकर आते हैं तो आपका स्कोर ऑटोमेटिकली बहुत अच्छा हो जाएगा और फेज वन आप इजीली क्वालिफाई कर सकते हैं। ठीक है, General Awareness में आप यहाँ देखेंगे 2022 का RBI Grade B का कट ऑफ 63.75 रहा है, 63.7.5। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि General Awareness का वेटेज कितना ज्यादा है, 80 क्वेश्चन है और कट ऑफ भी उतना नहीं है। तो अगर आप 60 नंबर का अचीव कर लेते हैं General Awareness तो आप इजीली फेज वन को क्रॉस कर देंगे। और क्या स्कोप है current affairs का, तो देखो फेज वन में तो ऑब्वियस सी बात है 200 में से 80 क्वेश्चन General Awareness के हैं। अगर आप फेज टू में बात करेंगे तो फेज टू में जो ईएसआई में 30 क्वेश्चन के ऑब्जेक्टिव आते हैं, इस 30 ऑब्जेक्टिव में आपको लगभग 20 ऑब्जेक्टिव current affairs के और 10 आपको स्टैटिक को देखने को मिलेगा। वैसे ही आपके एफएम में भी लगभग 10 क्वेश्चन किसके होंगे, current affairs के होंगे। तो अगर आप फेज वन से ही current affairs पढ़ना शुरू कर रहे हैं तो मतलब आप साथ में फेज टू की प्रिपरेशन कर रहे हैं। एंड जब आप इंटरव्यू राउंड में जाएंगे तो आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो भी burning issue and current affairs से होंगे। तो इस तरीके से आप पूरा लिंक कर सकते हैं कि अगर आपने General Awareness पढ़ना शुरू किया है तो आप phase one, phase two and interview की साथ में तैयारी कर रहे हैं, अलग से आपको ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी अगर आज से ही आप current affairs पढ़ते हैं। ठीक है, इतनी चीजें। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज हमें कैसे स्टार्ट करना है। मैं तो आज से ही भाई current affairs या फिर आज से ही RBI Grade B की प्रिपरेशन करना शुरू कर रहा हूँ या कर रही हूँ। कैसे पढ़ूँ, कहाँ से पढ़ूँ, कितना महीने का current affairs हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा। और काफ़ी सारे क्वेश्चन जो नए एस्पिरेंट होते हैं, पहली बार एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके दिमाग में काफ़ी सारे क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ हमारा यहाँ पर हमें क्या पढ़ना चाहिए और कैसे स्टडी को स्टार्ट करना चाहिए, हाउ वी शुड स्टार्ट. तो सबसे पहले हमारा काम होना चाहिए कि प्रीवियस ईयर पेपर को हम थोड़ा सा एनालिसिस करें, क्योंकि यहाँ पे General Awareness का आरबीआई की वेबसाइट पे आरबीआई अपना नोटिफिकेशन में General Awareness का कोई, अ, स्पेसिफिक आपको टॉपिक नहीं देता, आपका syllabus नहीं है, syllabus आरबीआई का नहीं है, तो आप खुद एक syllabus क्रिएट कीजिए ना। कैसे क्रिएट करेंगे? आप पीवाईक्यूज देखिए, ज्यादा नहीं, लास्ट थ्री इयर्स, ठीक है, लास्ट थ्री ईयर के आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखिए, तो इन क्वेश्चन से आपको आइडिया होगा कि आखिरकार ट्रेंड क्या चल रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट है आज के समय में ट्रेंड। आप लोग रील बनाते हैं, रील देखते हैं, जो ट्रेंडिंग चल रही होती है वही ना, वैसे ही आरबीआई का सिस्टम है, जो ट्रेंडिंग है वही हम पूछ रहे हैं। तो आपको ट्रेंड समझना पड़ेगा कि आरबीआई क्या चाहता है और क्या पूछ रहा है। तो इसके लिए आपको पास्ट थ्री इयर्स के पीवाईक्यूज, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखना है, तो आपको पता चलेगा अच्छा बुक एंड ऑथर का क्वेश्चन है, अच्छा अपॉइंटमेंट से भी क्वेश्चन है, अच्छा द्रौपदी मुर्मू को कौन सा अवार्ड मिला ये भी पूछ लिया गया, जीडीपी फॉरकास्ट पूछ लिया गया आईएमएफ का, अच्छा प्रधानमंत्री जनधन योजना भी पूछी गई है। तो आपको एक आइडिया बनेगा, ठीक है, पहली चीज ये है। इसके बाद आपको टॉपिक आइडेंटिफाई करने होंगे कि मैक्सिमम क्वेश्चन अगर current अफेयर्स में भी हमें पढ़ने हैं। अब होते हैं ना कुछ लोग यार कि इतने सारे टॉपिक है यार, कौन से पढ़े कौन से छोड़ दे, हालाँकि छोड़ना आपको कुछ भी नहीं है, ठीक है, सब कुछ पढ़ना है, लेकिन एक होता है ना कि मोस्ट इंपॉर्टेंट और एक इंपॉर्टेंट होते हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन से चल रहे हैं उनको आइडेंटिफाई करना है। जैसे अगर हम लास्ट ईयर के पेपर्स को उठाएँगे तो लगभग छः सात क्वेश्चन, छः सात क्वेश्चन दोनों पेपर में बजट इकोनॉमिक सर्वे से आते हैं। तो बजट आपको बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना है, क्योंकि जब आप फेज टू में ईएसआई देंगे, फेज टू में जब आप एफएम का पेपर देंगे, वहां पर भी union budget and economic survey आपसे पूछा जाएगा। तो आपको union budget and economic survey बिल्कुल नहीं छोड़ना। बिल्कुल इंटरिम बजट अभी आपने पढ़ा होगा, जब फाइनल बजट आएगा तो फाइनल बजट को भी आप स्टडी डेफिनेटली करेंगे, ठीक है। इसके अलावा आपको फिर प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा कि टॉपिक आपको कौन से स्टडी करने हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक छोटी सी लिस्ट बनाई गई है आप लोगों के लिए एग्जाम के ट्रेंड, ट्रेंड को, पैटर्न को समझते हुए। तो यहाँ पर सबसे पहली बात बोली गई है गवर्नमेंट की पॉलिसीज एंड रेगुलेशन, गाइडलाइंस, कई बार कई सारे अमेंडमेंट लेकर आता है, अभी आईपीसी वगैरह में भी गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट कर दिए ना, तो ये सारी चीजें। फिर आपका बजट, इसको लिखेंगे वीवीआईपी। बजट और इकोनॉमिक सर्वे बिल्कुल नहीं छोड़ना, हर साल पेपर में एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, फेज वन में भी आते हैं, फेज टू में भी आते हैं। अब आपने देखा होगा कई सारे ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, एनएसओ, ये सभी लोग अपने जीडीपी को फॉरकास्ट करते हैं। तो जीडीपी फॉरकास्ट एक ना एक एजेंसी का हर साल पूछा ही जा रहा है। फिर गवर्नमेंट की स्कीम, अगर कोई स्कीम नई लॉन्च की है जैसे कि प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना, या फिर कोई स्कीम अभी न्यूज में है, जैसे कि प्रधानमंत्री जनधन योजना के बारे में डिस्कशन किया गया था, अभी आपका जो इकोनॉमिक रिव्यू आया, तो जो स्कीम न्यूज़ में है आपको उस स्कीम के बारे में तीन चार बातें पता करनी बहुत ज़रूरी है कि कब लॉन्च किया गया, नोडल एजेंसी क्या है, किस एरिया को वो सर्व करते हैं और कितने सालों के लिए उस स्कीम को लॉन्च किया गया है। बात समझ में आ रही है? अगर कहीं और से इनिशिएटिव है या कोई और फंडिंग कर रहा है इस पर्टिकुलर स्कीम के लिए, तो आपको उस एजेंसी का नाम भी पता होना चाहिए कि कहाँ से फंडिंग आ रही है इस पर्टिकुलर स्कीम को रन करने के लिए। तो आपको थोड़ा सा एनालिसिस करना पड़ेगा, क्योंकि आप अगर आरबीआई का ट्रेंड देखेंगे तो आरबीआई में जो मैक्सिमम क्वेश्चंस आप देख रहे हो तो वो स्टेटमेंट वाइज है। अभी हम क्वेश्चन आपको दिखाएंगे, तो स्कीम अगर पूछी है आपसे तो पूरा एनालिसिस पूछा है कि कब लॉन्च की, नोडल मिनिस्ट्री कौन थी, किस एरिया को सर्व कर रहा है एटसेट्रा। तो आपको गवर्नमेंट स्कीम डिटेल में पढ़नी है। नेक्स्ट आता है आपका banking, economy and finance current affairs. अब जैसे कि एचडीएफसी बैंक ने किसी और टेरिटरी या किसी और कंपनी की इक्विटी को एक्वायर कर लिया, या फिर किसी बैंक ने अपनी फॉरेन में कोई ब्रांच ओपन की है, कोई नया एप्लीकेशन ही लॉन्च कर दिया, ठीक है, आप लोग देखते रहते हैं। या आरबीआई ने कोई सर्कुलर लेकर आया कि हम यहाँ पे यूपीआई की, या फिर एनपीसीआई कह रहा है यूपीआई की लिमिट बढ़ाने के लिए, तो ये जो सारी बातें चलती हैं ये आपकी आती हैं फाइनेंस करंट अफेयर्स में। नेक्स्ट आते हैं आपके स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स में नेशनल स्पोर्ट्स और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स दोनों इंपॉर्टेंट है। इंटरनेशनल में आप देखेंगे जो टेनिस ग्रैंड स्लैम होते हैं वहां से एग्जाम में क्वेश्चन मिला है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी एक क्वेश्चन जो लास्ट ईयर पूछा गया था संतोष ट्रॉफी से। तो हमारे जो डोमेस्टिक क्रिकेट है, डोमेस्टिक टूर्नामेंट्स होते हैं, वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स की पर्सनालिटी। नेक्स्ट है बुक एंड ऑथर। अगर कोई इंपॉर्टेंट बुक रिलीज हुई है तो वो पूछी गई है एग्जाम में। गवर्नमेंट के नेशनल कैंपेन एंड इनिशिएटिव, ठीक है, national campaign and initiative, then company related news, international current affairs, जैसा कि हम डिस्कस करते ही हैं अपने डेली करंट अफेयर्स में, अगर कोई इंटरनेशनल न्यूज़ है, G twenty, B twenty, BIMSTEC, SAARC, ये जो हमारी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, तो उनको भी आपको देखना है। इंपॉर्टेंट डेज, इंपॉर्टेंट डेज से फोर से फाइव क्वेश्चन पूछे गए हैं अगर आप लास्ट ईयर के पेपर को उठाएंगे, मतलब इंपॉर्टेंट डेज का वेटेज बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो आपको इंपॉर्टेंट डेज देखने हैं। और कौन से टॉपिक है? अब स्टेट रिलेटेड करंट अफेयर्स देखिएगा, आप कोई स्टेट पीसीएस की एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं कि आपको कोई स्टेट का पूरा डीप एनालिसिस करना है, नहीं, किसी गवर्नमेंट ने, स्टेट गवर्नमेंट ने कोई स्कीम लॉन्च कर दे तो आप बस याद रख लो कि हाँ इस पर्टिकुलर स्टेट ने इस स्कीम को लॉन्च किया और इसका मकसद मतलब एम क्या है। आपको गवर्नमेंट स्कीम जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है उनको डीप एनालिसिस करना है, लेकिन जो स्टेट गवर्नमेंट स्कीम है उनको डीप एनालिसिस नहीं करना, उनकी बस फैक्चुअल दो तीन बातें याद रखनी है कि कौन से स्टेट ने इसको लॉन्च किया है, उस स्टेट के सीएम या गवर्नर क्या है ये देख लेना, या फिर वो स्कीम जो लॉन्च की गई है वो किस मकसद से की गई है। अच्छा, इसके अलावा एक और पॉइंट मुझे याद आता है, आपका जो अभी कैबिनेट बनेगा तो आपको कैबिनेट मिनिस्टर के बारे में, मतलब जो पोर्टफोलियो होता है वो थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा, सीएम गवर्नर पता होने चाहिए आपको स्टेट्स के।
नेक्स्ट बात करेंगे ट्रिटी एंड कन्वेंशन, जो भी संधियां होती हैं, ट्रिटी साइन होती हैं, हम लोग जनरली एमओयूज को डिस्कस करते रहते हैं। पर्सन इन न्यूज़, ऑबिचुरीज, यहाँ से भी क्वेश्चन आया था लास्ट ईयर। फिर गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन अगर वो न्यूज़ में है तो पूछ लिया जाता है, जैसे कि पूछ लिया गया कि डीआरडीओ का फाउंडेशन डे हमने 1 जनवरी को सेलिब्रेट किया, वो कौन सा एडिशन था, या डीआरडीओ के चेयरमैन पूछ लिया, डीआरडीओ का हेडक्वार्टर पूछ लिया। तो जो भी गवर्नमेंट पीएसयूज या ऑर्गेनाइजेशन न्यूज़ में होते हैं वो। अब अगला सेगमेंट जो कि है वीवी इम्पोर्ट आईएमपी, ये है आपका वेरी इंपॉर्टेंट। हम बात कर रहे हैं रैंकिंग और रिपोर्ट्स के बारे में। आप देखेंगे एक ही पेपर में 3 से 4 क्वेश्चन रैंकिंग के पूछे गए हैं लास्ट ईयर। तो रैंकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और रैंकिंग को आपको कैसे पढ़ना है, ऐसे ही नहीं बस पढ़ना है कि भारत की रैंक क्या है। अगर आप कोई इंडेक्स भी पढ़ रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आपने सीपीआई पढ़ा, तो कोई भी आप इंडेक्स पढ़ रहे हो तो कौन सी एजेंसी उसको पब्लिश कर रही है, कब से पब्लिश किया जा रहा है, इंडिया की रैंकिंग क्या है, फर्स्ट पे कौन है, बॉटम पे कौन है और इंडिया की नेबरिंग कौन है, ठीक है, या फिर किस इंडिकेटर पे बेस्ड इस रैंकिंग को पब्लिश किया जाता है, कितने पिलर्स या पैरामीटर पे बेस्ड इस रैंकिंग को पब्लिश किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो हमें रैंकिंग एंड रिपोर्ट को डेफिनेटली डिटेल में पढ़ना है। फिर डिफेंस, कोई मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने कुछ एमओयू साइन किया, हम अपनी जैसे कि ब्रह्मोस मिसाइल को फिलीपींस को बेचने वाले, एक्सपोर्ट करने वाले हैं, तो इस तरीके की जो न्यूज़ होती है, अवार्ड्स इंपॉर्टेंट है, again award, awards and general knowledge. General knowledge में आपके नेशनल पार्क्स हो गए, या फिर कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी न्यूज़ में है, रामसर साइट्स हो गए, जीआई टैग हो गए, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं बार बार, ये आपके कुछ स्टैटिक पॉइंट्स होते हैं। और आप अगर डेली करंट अफेयर्स पढ़ते हैं तो कई सारे स्टैटिक पॉइंट हम वहीं पे कवर कर लेते हैं। जैसे कि पॉलिटी से भी एक आर्टिकल पूछा गया था, अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो अब ऐसा नहीं है कि लक्ष्मीकांत लेके बैठ गए और पढ़ना शुरू कर दिया, ना। जो चीज़ जैसे कि हम इलेक्शन कमीशन की बात करते हैं तो मैं आपको बता देती हूँ कि आर्टिकल 324 में है। हम फाइनेंस कमीशन की बात करते हैं तो आर्टिकल 280 के बारे में बात कर लेते हैं। जो भी चीज़ें हम डिस्कस करते हैं अगर पॉलिटी से रिलेटेड है तो वहां पर आर्टिकल वहीं के वहीं देख लो, क्योंकि वहीं से आर्टिकल आएंगे जो करंट अफेयर्स में। आपको बिल्कुल भी लूसेंट या एम लक्ष्मीकांत पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप RBI Grade B की प्रिपरेशन कर रहे हो, ना कि एसएससी की, या फिर ना कि आप किसी स्टेट पीसीएस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो। इस बात को ध्यान में रखना कि कितना पढ़ना है, कितना पढ़ना है ये जरूरी है। तो मैक्सिमम फोकस आपका गवर्नमेंट स्कीम पे होना चाहिए, पीआईबी के न्यूज़ पे होना चाहिए, डेली करंट अफेयर्स ऑब्वियसली बात है, डेली करंट अफेयर्स में आपके मैक्सिमम टॉपिक कवर अप हो जाते हैं, इंडेक्स हो गया, स्टेट न्यूज़ को लिमिटेड पढ़ना है। तो इस तरीके से आप एक स्ट्रेटेजी बनाइए कि हमें क्या पढ़ना है और क्या अवॉइड करना है, ठीक है। चलिए जैसे कि कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि आरबीआई में आप देखेंगे क्वेश्चन इजी है, ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा टफ है, नहीं। अगर आप डेली करंट अफेयर्स फॉलो कर रहे हैं और समय समय पर उसको मंथली रिवाइज कर रहे हैं, रिवीजन बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि 1 जनवरी को कोई करंट अफेयर्स पढ़ा था और अब 1 फरवरी तक हो गया है और आपने रिवीजन ही नहीं किया, तो आप भूल जाओ कि आपको कुछ याद भी रहेगा और पेपर में भी कुछ याद आएगा। फ्रिक्वेंटली रिवीजन, इसलिए रिवीजन के लिए तो आप लोगों के लिए वीकली करंट अफेयर्स आता है, फिर मंथली आता है। पर्पस यही है कि रिवीजन हो, चीजें आपको रिकॉल हो, ठीक है। तो रिवीजन बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आपको 60 प्लस स्कोर करना है। डन।
तो आप देखोगे कितना बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है, तो आपको रीडिंग हैबिट डेवलप करनी पड़ेगी कि आप कितना फास्ट पढ़ पाते हो। रीजन इज that कि 80 क्वेश्चंस पढ़ने हैं आपको, वो भी केवल 25 मिनट्स में, और 25 मिनट का टाइम बहुत कम होता है। तो इस क्वेश्चन को पढ़ने में भी 1-2 मिनट लगा दोगे अगर, तो फिर तो काम हो गया। तो आपको कीवर्ड्स, क्योंकि आप जब रिवीजन करते हो ना तो कीवर्ड दिमाग में रहता है, ठीक है, तो आप कई बार पूरा क्वेश्चन भी रीड करने की जरूरत नहीं होती, आप आंसर तक पहुंच जाते हो। तो आप जब मल्टीपल टाइम क्विज लगाते हो या फिर आप बार-बार रिवीजन करते हो तो चीजें आपके दिमाग में ऑलरेडी छप जाती हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत बड़ा दिख रहा है, लेकिन क्वेश्चन केवल इतना सा है कि द्रौपदी मुर्मू को किस, अ, कंट्री ने, साउथ अफ्रीकन कंट्री ने अपनी कंट्री का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर दिया है जिसका नाम है चेन ऑफ येलो स्टार। तो आंसर हो जाता है सूरीनाम। मैटर खत्म। लेकिन आप देख रहे हो इतना बड़ा कहानी लिखा है जिससे बच्चा आधा तो पढ़ने में ही टाइम वेस्ट कर दे। ये उनकी टैक्टिक्स है भाई कि आप 60 क्वेश्चन क्रॉस ही ना करो, ठीक है, लेकिन आपको करना है। जैसे कि आप इस सिस्टम को भी देखो, ये क्वेश्चन कितना बड़ा है कि आरबीआई ने एक, अ, एप्लीकेशन, एक सिस्टम लॉन्च किया था, ऐसा था वैसा था, ठीक है। क्वेश्चन कितना था कि अक्टूबर 2022 में जब बीएसआर को मतलब सिस्टम को यहाँ पे तैयार किया गया आरबीआई के द्वारा, तो ये कौन सी एनिवर्सरी में इसको लॉन्च किया गया, तो 50वीं एनिवर्सरी थी, खत्म, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन आप देख लेंगे, यहाँ पर भी आपसे, अ, हमारे जो प्राइवेट सेक्टर बैंक या कोई भी बैंकिंग है, अगर उनकी कोई नई ब्रांच ओपन होती है, इन्हें कहीं से, अ, इंडिया में कहाँ कहाँ से F D R, F D I आ रहा है, स-, सबसे ज़्यादा एफ डी आई किस कंट्री से आ रहा है, या इंडिया को सबसे ज़्यादा रेमिटेंस कहाँ से रिसीव हो रहा है, इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। अगर किसी बैंक ने कोई एप्लीकेशन लॉन्च कर दी तो उसका पर्पस क्या है, बात समझ में आ रहा है। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है कि सबसे ज़्यादा वो कौन सा कमर्शियल बैंक है जिसकी नंबर ऑफ ब्रांचेस हाईएस्ट है, इंक्रीज हुई हैं फॉरेन नेशन में। सिंपल सी बात है। अब इंडेक्स की जैसे मैं बात कर रही थी, ये ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स का क्वेश्चन है, कितना बड़ा लिखा हुआ है कि 4 की पैरामीटर्स पे ऐसा ऐसा ऐसा, सिर्फ इतना सा पूछा गया कि फर्स्ट नंबर पे कौन सी कंट्री थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, यहाँ पर भी जो एनआईआरएफ रैंकिंग से क्वेश्चन पूछा गया है। आप लोग ने क्यूएस रैंकिंग के बारे में सुना होगा, अलग-अलग यूनिवर्सिटी की रैंकिंग भी होती है समय-समय पे, तो आपको वो रैंकिंग एंड रिपोर्ट पे फोकस करना है, ठीक है। जैसे अगला क्वेश्चन भी आप देख सकते हो, फसई जो रिपोर्ट पब्लिश करता है फूड सेफ्टी इंडेक्स, तो फूड सेफ्टी इंडेक्स से क्वेश्चन पूछ लिया गया कि टॉप स्टेट कौन से हैं, ठीक है। और मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि आजकल जो ट्रेंड चल रहा है वो केवल एक पे नहीं छोड़ देते, टॉप 3 और बॉटम 3 आपको पढ़ना जरूरी है, क्योंकि असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर मिलता है। तो आप देख रहे हो एक ही पेपर में 3 क्वेश्चन इंडेक्स से हैं और हर एक क्वेश्चन की वैल्यू आपको पता है कि कितनी इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो इंडेक्स और रिपोर्ट को अच्छे से आपको स्टडी करना है। अब जैसे कि डिफेंस साइंस की बात करें तो इसरो का कोई मिशन है या फिर नासा कुछ एक नया मिशन लॉन्च कर रही है, या हमारा किसी और कंट्री के साथ हमने एमओयू साइन करके नया मिशन लॉन्च करने की कोई प्लानिंग है, ठीक है। तो उस तरीके के मिशंस के आपको इन्फॉर्मेशन होने चाहिए और उनके फुल फॉर्म। यहाँ पर कुछ नहीं पूछा कि नासा का ये मिशन है, यहाँ पे जो वी है इसका फुल फॉर्म क्या है, मतलब वी का क्या मतलब है, एब्रीविएशन पूछा है, ठीक है। तो आपको एब्रीविएशन पता होना चाहिए इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन या मिशन के।
अब जैसे कि मैंने कहा जो इम्पोर्टेंट आपके ऑर्गेनाइजेशन है, बी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी समिट हो रही है, जी सेवन समिट हो रही है, ब्रिक्स नेशन का समिट हो रहा है, या फिर आई टू you to summit हो रहा है, तो जो बड़े-बड़े समिट होते हैं उनको कौन सी कंट्री होस्ट कर रही है, ठीक है, और भारत की तरफ से कौन इसे प्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पर भी सिंपल सी बात है कि बी ट्वेंटी में भारत की तरफ से किसने प्रेजेंट किया, मैटर खत्म। लिखा बहुत बड़ा दिख रहा है आपको, लेकिन क्वेश्चन सिर्फ इतना सही है, ठीक है। अब एनएसओ, जैसे कि मैंने आपको कहा कि हर साल एक ट्रेंड देखा गया है कि फॉरकास्ट से क्वेश्चन पूछा जाता है, जीडीपी फॉरकास्ट, ठीक है, एनएसओ की हो गई, या फिर इकोनॉमिक सर्वे में कितना एस्टिमेशन दिया गया, या फिर आपका वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, इन तरीके की ऑर्गेनाइजेशंस के पूछे जाते हैं, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट, जैसा कि मैंने आपको बताया, पूछा गया है कि टॉप थ्री सोर्स कंट्रीज कहाँ है इंडिया की एफडीआई के लिए, कहाँ से एफडीआई भारत को आता है, वैसे रेमिटेंस कहाँ से आता है इंडिया को, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, जैसे कि फर्स्ट ऑफ जुलाई को इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन का फाउंडेशन डे है, तो ऑर्गेनाइजेशन जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनके फाउंडेशन डे, उनके चेयरमैन, उनके हेडक्वार्टर पता होने चाहिए, ठीक है। जब हम करंट अफेयर्स पढ़ते हैं, ऑब्वियस सी बात है डेली बेसिस पे, तो कुछ न्यूज़ अगर रहते तो हम डिस्कस कर ही लेते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन है, ये फॉर्मेशन अब तब हुआ था, फॉर्मेशन से समझ में आ जाता है फॉर्मेशन कब हुआ था, और फिर हम चेयरमैन वगैरह भी डिस्कस कर ही लेते हैं और हेडक्वार्टर्स। जैसे ये पीएम कुसुम स्कीम है, प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, कुसुम का फुल फॉर्म है, ठीक है। यहाँ पर इस स्कीम के बारे में पूछा गया है कि इस स्कीम का मकसद क्या है, या तो इसको कब लॉन्च किया गया, कब तक इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, कौन-कौन बेनिफिशियरी होंगे, तो वो बातें यहाँ पर लिखी हैं और आंसर आपसे पूछ लिया। तो गवर्नमेंट आप स्कीम आपको इसी पैटर्न में पढ़नी है, क्योंकि गवर्नमेंट स्कीम से आपको ऐसे ही क्वेश्चन RBI Grade B में देखने को मिलेंगे। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि गवर्नमेंट स्कीम्स को हमें डिटेल एनालिसिस करना जरूरी है। कौन-कौन सी बातें, नोडल एजेंसी, कब लॉन्च किया गया, कब तक इंप्लीमेंट किया जाएगा, इस स्कीम के लिए बजट क्या रखा गया, नोडल एजेंसी के अलावा इनके बेनिफिशियरीज कौन है, और अगर कोई और कंट्री या कोई और ऑर्गेनाइजेशन फंडिंग कर रहा है तो उस फंडिंग के बारे में, ठीक है। इतनी बातें आपको किसी पर्टिकुलर स्कीम के बारे में पता होनी चाहिए। अब जैसे कि एक आर्टिकल पूछ लिया गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कि डिवीजन ऑफ पावर, जहां पे हम, अ, स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट की बातें करते हैं, वो वहाँ, कौन से आर्टिकल में है। तो ये लास्ट ईयर 2023 का क्वेश्चन है, 2023 में जो RBI Grade B, तो वहां पे कोई न्यूज रही होगी जो कि डिस्ट्रीब्यूशन, पावर डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रही होगी, इसलिए न्यूज देखी गई। तो आपको ज्यादा आर्टिकल नहीं पढ़ने, अगर कोई पॉलिटिकल न्यूज करंट अफेयर्स में है तो आप उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड आर्टिकल्स को पढ़ लेंगे, और वो हम करंट अफेयर्स में डेली कवर कर ही लेते हैं, ठीक है।
चलिए, एक ही क्वेश्चन था पॉलिटी का। अब यहाँ पे top gold producing country in the world, ठीक है, 2023 में कोई घटना हुई होगी जहां पे गोल्ड प्रोड्यूसिंग कंट्री की चर्चा होगी। जैसे इस साल अगर बात करते हैं तो हम लिथियम ट्रायंगल की बात करते हैं, तो पूछ सकता है कि लिथियम में सबसे टॉप प्रोड्यूसर क्या है, या फिर लिथियम का टॉप मतलब रिजर्व कंट्री कौन सी, सबसे ज्यादा रिजर्व लिथियम के कहाँ है, क्योंकि लिथियम इस साल न्यूज में है। बात समझ रहे हो? तो आप उस तरीके से जो अगर मटेरियल मिनरल न्यूज में होते हैं उसमें टॉप कौन सा है, भारत में कहाँ पे माइंस है, वो आप देख सकते हैं। ठीक है, जैसे कि एक क्वेश्चन बुक से था, यहाँ पर OECD जो ग्रुप है उसमें पूछा है कि कितने कितने मेंबर कंट्रीज हैं। अगर ग्रुप न्यूज में है तो मेंबर कंट्रीज हम पढ़ लेंगे। फिर एनवायरमेंटल डे पूछा था, इजी है। पूछा है कि इसरो का जो अपकमिंग मिशन है प्रोजेक्ट वीनस, इसको कब तक लॉन्च किया जाएगा। तो इसरो के मिशन तो सारे इंपॉर्टेंट होते हैं और सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो इस तरीके का ट्रेंड चल रहा है। तो पेपर दिखाने का, लास्ट ईयर के क्वेश्चन दिखाने का मकसद है कि आपको ट्रेंड पता चले कि पढ़ना क्या है, क्या स्किप करना है, कहाँ पे ज्यादा आपको जोर देने की जरूरत है। तो टॉपिक आपको क्लियर हो चुके हैं, गवर्नमेंट स्कीम, फिर union budget, economic survey, GDP forecast, appointment, important days, index, report, ये कुछ पैरामीटर्स हैं। या जैसे इसरो की न्यूज, डिफेंस न्यूज, बैंक का कोई या आरबीआई सर्कुलर आया है, बैंकों ने कुछ नया नोटिफिकेशन दिया है या फिर एप्लीकेशन लॉन्च किया है, इन एरियाज को आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। अब कितना पढ़ना है, तो आंसर हो जाएगा six month. How many month current affairs हमको प्रिपेयर करना है, तो आंसर हो जाएगा मिनिमम सिक्स मंथ। अगर आप सेफर साइड जाना चाहते हैं तो एट मंथ तक का करंट अफेयर्स आप पढ़ेंगे, इतना तो आपको पढ़ना ही है, क्योंकि एक साल पुराना करंट अफेयर्स आरबीआई उठा के नहीं पूछता, उनका ट्रेंड नहीं रहा है। Six month max to max eight month तक का करंट अफेयर्स आप सेफर साइड के लिए पढ़ सकते हैं। तो अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हैं और करंट अफेयर्स पढ़ना आज से ही आपको शुरू करना पड़ेगा फॉर अपकमिंग एग्जाम, ठीक है, और लिखने की प्रैक्टिस, क्योंकि फेज वन अगर आप लोगों ने इस पॉलिसी को अपनाया तो ऑब्वियस सी बात है आपका फेज वन तो क्लियर हो जाएगा, तो फेज टू में रिटर्न वगैरह की तैयारी आप करना शुरू कर देंगे, क्योंकि ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों नेचर का आपका होता है, मतलब आंसर राइटिंग करना आपको थोड़ा सा आना चाहिए फेज टू के लिए, और वहां पर भी आपका again current affairs important role play करेगा। तो अगर आप लोग डेली करंट अफेयर्स पढ़ते हैं, देन उसको वीकली रिवाइज करते हैं एंड मंथली, जब आपका पेपर का समय आता है तो इतना समय नहीं होता है, तो आप मंथली करंट अफेयर्स आपने पढ़ के रखी और उसको अंडरलाइन करके रखा है या इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख के रखे हैं, तो फटाफट एक रिवीजन हो जाता है। और जब बार बार रिवाइज करते हो ना तो ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में चीज़ें प्रिंट हो जाती हैं और एग्जाम में बस क्वेश्चन दिखाई देता है और डायरेक्टली आप आंसर पे पहुंच जाते हो, आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी होती। यही तरीका है कि आप ट्वेंटी फाइव मिनट में एटी क्वेश्चन को पढ़ पाओगे और एटलीस्ट सिक्सटी मार्क्स कर स्कोर कर पाओगे। आई थिंक आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है, यूजफुल लगा है और अपनी लाइफ में आप इंप्लीमेंट करके फायदा लेना चाहते हो तो बिल्कुल इस स्ट्रेटजी को आप फॉलो कर सकते हैं एंड लिंक को शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। So take care.